अब इसके पर एक प्रेजंटेशन बनाते जो पॉर्टफोलियो और दोनों चीज़ों को डिसकस करेगा तो यहां से पहले मैं अपना जरह माइक्रोफॉन चेक करें अब तो सबसे पहले हमारा टॉपिक है अंडर स्टेंडिंग डिफ्रेंस सेल्फ इंट्रोडेक्शन वर्सेस पॉट्फोलियो तो अब स्टार्ट अप कैसे लेंगे यहां से क्लिक करेंगे क्लिक करेंगे यहां से एक प्रेजंटेशन लेंगे और अब यहां पर हमने डालना क्या है कि सिंप्ली अपने टापिक को डाल देना है कि सैल्फ इंट्रोडेक्शन वर्सेस पॉट्फोलियो ठीक है इसमें वर्सेस को थोड़ा सा हाइलाइट कर लें ताकि यह थोड़ा रहे और इसका ज़र दोट तोपक है 60 प्लस पर रहे हैं अब यहां पर लिखना है यहां पर लिख सकते हैं और जो भी नाम है अपना जैसे आपने लिग दिया और जो भी आपका डेट बगएरा या आपका डेजिगनेशन है और डेट आपने यहां पर लिग दिनी साथी डेट पर बना रहे हैं फाइफ में फाइफ जून तो यह क्लियर आपका जोना मैसेज हो जाएगा यह चीज बनाने जा रहे हैं और आगे इसके बारे में बात की जाएगी ठीक है यहां पर क्लिक कर देते हैं यहां पर यहां से नेक्स स्लाइट पर जाना अब नेक्स स्लाइट में हमें इसने दिखा के जो है ऑवर्वियू यह हमें यहां पर बता रहा है तो यहां पर जैसे यहां यहां पर आपने एक स्लाइट लिया और पर लिखा सेल्फ इंट्रोड़क्शन ठीक है अब यहां पर कुछ इस तरह के मामलात भी रहते हैं माज़ोगाद के जैसे लोग बाग पिक्चर्स को ज्यादा लाइक कर रहे होते हैं तो यहां पर उससे रिलेटेट पिक्चर्स ले है अगर इंटरनेट अने करेंग नहीं होता तो फिर मैं यहां से जाता और यहा पर जाके ऑंवी वेबसाइट को विज़िट करता जैसे पेकिनल को कर लेता है और यहां चॉक्र आप या Shutterstock है जो भी Free Websites है जो Contents रखते हैं तो यहां पर हम Self Intro से Related एक फोटो ले लेते हैं ठीक है अब यहां पर Self Intro से Related यह मुफ़तलिक फोटो हैं तो अब इसा कोई Meaningful फोटो जो है उसके साथ नजर आए कि हम उसमें जैसे मौस्टली तो अपना इक फोटो लगाया आदमी ज्यादा बहतर है तो यहां पर आपने को इसा कोई फोटो ले लेते हैं कि काम करते हैं फोटो ले लेते हैं इसका यहां से इसको डाउनलूट कर लेते हैं हो रहा है डाउनलोड है ठीक है यहां पर दाउनलोड हुजएगा हमारे पास और यहां इस फोटो को हम इसको अधिया है इसको अधिया प्रेश्च कर दे रहे हैं टॉप पर आगया फोटो यहीं फोटो हमने उठाके अगर बिंग पे नहीं मिल रहा है तो इंसर्ट में यहां पे ऑप्शन होगा इमेज कॉंप्यूटर से ले ले और जहां पर हमने इसको सेफ किया है वहां जाके तो यह में इसके पड़ अपना एक पॉटो इसका अब नेक्स के अंदर क्या है चीज को हमने आट करना आगे लिए के चलना है तो वोट इस सेल्फ इंट्रोड़क्शन अभेग से कुस्चन डालना है टाइटल डालना है उसके लिए हमें ऐसे ही करना है हमने यह जो है फड़ा सा हाइलाइट करके तो इसका जो मार्क है हमने यहां से आटा धिया और इस question mark के लिए हमने कुछ और key points को यहां पर सर्च किया जैसे यहां से हमने Google ले लिया question mark images ठीक है और ठीक है यह image ले लिया हमने यहां से right copy image कर लें यहां से चले मैं सेफ कर लेता हूं हमने पास कि यहां पर रखके आपने थोड़ा सब्सक्राइब कर दिया है तरह से यहां पर देखा यहां पर ऑल पिक्शर करेंगे थोड़ा थोड़ा इमोशन भी डालें उसके अंदर ना इमोशन डालेंगे तो ही उसमें कुछ आपकी बहतरी आएगी इसके लिए खोड़ा सापको सीखना पड़ेगा दूर चार प्रेजंटेशन देखने के बाद फिर आप उसमें कुछ इमोशन डाल सकेंगे अपने अब उसके अंदर आपने देखा कि आप यह नेक्स क्या चीज़ एक्सलेइन करनी है तो यह टॉपिक्स थे पॉइंट्स थे यह आपने यहां से लिए इन पॉइंट्स को यहां पे डाके इसको पैस्ट कर दिया और यह पैस्ट करने में तक्ली यहां पर आपने इसको इस तरह से रख दिया और उसके बाद आपने इसको रख देना है प्रिसेंटेशन पर जाके तो यहां से कुछ हमारा टैक्स यह बहार निकल गया आगे पीशे हो गया अजी वह गरीब हो गया ही तो आआग्स को भी हमारे फसको भी हमारे ख़राब कर देता है तेक्स है आप कि जो जब कृत में जो को भी हम्हेरे बॉस्वती ले उड़िघता है अग्षा अगर अगर हम डाइरिक लिपास कर दे तो यह फोद अतना बाउस पराएगा है कि कउजन错 अच्छा इसका क्या सिलूशन है कि हम इसे टेक्स ले रहे हैं और यह हमारी स्लाइड ही खराब कर दी तो यहां पर जाकर हमने देखा एक ही क्लिक के दीख लेते हैं कि वहां से एक ही कॉंटेंट को यहां से कॉपी करते हैं और यहां पर क्लिक करके प्रेस्ट करते हैं तो यहां पर क्लिक करके लेकिन यह मान नहीं रहा है इसको बदब कुछ हमझ में नहीं आरी बात सी तरीके से पूरा पूरा लेना पढ़े रिसक्स तरी के से ठीक है तो यह इस तरह से आगया इसके पर और और सेल्फ इंट्रोड़क्शन और यह ओवर्वीव जो था हमने यहां पर इस तरह से लाल दिया ठीक है यह चीजे हमने इसमें आट करें अब्रीफ प्रेजंटेशन अब्रीफ प्रेजंटेशन अफ उनसल्फ इंक्लूड की परस्नल डीटेल्स नेम बैग्डाउंट एंड रिलेवन एक्स्पिरियंस ट्पिकली वर्बल और रिटन और यूज इंटर्व्यू नेट्वर्किंग और सोशल सटिंग वगरा तो यह ची कि नुटके साइस कर देए उन चीजों को अलग से दार्फ तो यहां पर पॉर्ट्फॉलिए की बात हो रही है आँ पॉर्ट्फॉलियो में हमने यहां पर पहलो के अहां पर पहले स्टर्ट की अलगा था च्रीक हो च्राग का चाहिए एस तरह चाहिए पॉर्ट्था लिख एक में किन फ्रीपॉट्था इंचो इससरों कि चाहिए तरह पॉर्ट्था चै抺 अब prioritize सकते हैं धान यह जूनाइच सेकंड इमेज जो इसके अंदर है जो नीचे आ रही थी पॉट्फॉलियों जस्ट सम्थिंग के कोई उसका केस कोई इसका प्रटक्शन पर आ गया यह देखें यह इमेज भी पॉट्फॉलियों के लिए बहतर रहेगा किसके पास इसका सारा किट है उसके पेसने अपने सब को एक्स्प्लेइन किया हुआ है और दूसरा यह इमेज भी हो सकता लेकिन यह पहर इमेजिस हैं तो हम पॉट्फॉलियों में जो लगाने वाले हैं वह यह वाली पोट्व लगा लेथे यह वाला कुछ इमेज आना हमें बहतर लग रहा है तो यह दो पिक्ट अब यहां पर प्रेसेंटेशन में क्या करना है तो जैसे प इंसर्ट में चले जाए एक इमेज पिक्चर एड कर आलें इस डिवाइस करके यहां से कि दाउनलोड पर और यहां से इसको कट कर लेते हैं और अपने फोल्डर में डाल लेते हैं लेटेस्ट वाले में यहां पर क्लिक करके इमेज एड हो जाएगी और कि और के बाद जियसे यहां पर आपके लिए वर्य वर्य व आप लेखना चाह रहे हैं तो जाए और beton लिखते हैं और इसको फड़ा सा बड़ा करने कोशिश करते हैं 32-36 तक और संटर कर देते हैं या लगा देते हैं इस तरह से इसके बाद यह जो अमने लिखता है इसको भी स्टेप एंटर करके नीचे ले आते हैं और यह इसे नदर आएगा तो तो थोड़ा सा प्रेजेंटेशन में जान आजाएगी आपकी और क्या होगा अब इस तरह सको भी डिफाइन कर देंगे अब की डिफरेंसिस में क्या है यह डिफरेंसिस बताएगा है ना के परपस पॉर्मेट यूज कैस अब यह कैसे एक्सप्लेंड करेंगे देखें इसमें की डिफरेंसिस क्या है इस पर एक है पॉट्पॉलियों के लिए और लिए लेंगे इसको अब करेंगे और उसका जो की पॉइंट है यहां पर आप लेंगे कि अच्छा इस पर्पर्ली आपको यह भी बताना है कि इसकी सवाले से हैं पर्पस क्या अपर्डिंग टू पर्पस है तो कि इसको फिर आप ऐसे एक्सलेंट करेंगे कि अच्छा आपको यह भी एक्सलेंट करेंगे हैं पर्पस काज़ यह भी बताना है कि अच्छा भी घृ भी यह भी यह भी यह भी षाना है अच्छा आपको यह झाज़ित आना है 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 तो अब यहां पर की डिफ्रेंस इस 44 पर रहेगा यह बढ़ाएंगे आपको कसा का पि警 लिए कि ए इस तरह से आप इसकोtoi च्रय कर सकते हैं और इनको फुर्ण सा करके अच्छा अगर थोड़ा सा लग रहा है कि बहुत जादा भर गया है कुछ इस तरह का काम हो गया है इसी का डुप्लिकेट ले और कौन सा डेटा रखना और कौन सा डिलीट करना है ठीक है तो उसे साफसे भी देख सकते हैं जैसे कि अगर हमें यह आखरी वाली लाइन इसका सह है और इसमें से आखरी वाली लाइन को चीक है कंट्रोल डी या राइट बटन दबाके डुप्लिकेट ले तो यह थोड़ा सा इजी हो जाएगा आपके लिए और दीखने में भी अच्छा लग रहा होगा आप इसका 36 पे विला सकते हैं इस तरह का काम भी आप इसके अपर के ़िली मैंशन कर सकते हैं टीक है यह देखिया है इस तरह से वें टो यूज इक अब इस पे एच को कब यूज करना है और इस पर दो चीज आप लखा रहे हैं ठीक है तो इसके लिए जो चाप्रश। है तो कॉंटर्ट यूज कर सकते हैं बहतरी इसके लिए और यूज कर ले और इसके जितने हाइलाइट पॉइंट्स है यह भी यूज कर सकते हैं वालना लियाउट में जागे दुबारा से ले लिए कंपरेजन वाली स्लाइट यह भी इस पर काम दरेगी बहुत अच्छा इसम कि पैस्ट करते हैं तो और यहां पर है कि हाइलाइट पॉइंट्स है वह आप यहां पर फिर उताड़ लिए कि इस तरह से कुछ एट कर दिया आपने तो यह देखें यह चीज इस तरह से आपको पहले से बहतर नजर आएगी तो यहां पर हम इसको 40 तक ले जाते हैं और इसको भी 40 तक ले जाते हैं और इनको 36 पर अखले पर करेंगे तो इस तरह से देखें कुछ प्रेजेंटेशन आपकी बहतर होते चली जाएगी अब यहां पर आगया मिसाल के तोर पर की डिफ्रेंस अब की डिफ्रेंस का कोई इक इमेज देखें तो यहां मैं लिखता हूं की डिफ्रेंसेश अब इससे रेलेटेटर को इमेज हमें समझ में नहीं आ रहा है कि हम इसको यूज कर सकें लेकिन ठीक है इस तरह का मामला रहेगा इसके साथ अच्छा अब आते हैं डिजाइन की तरफ तो इसको एक सूटेबल डिजाइन दें पहले आप किस तरह के डिजाइन में ज़्यादा फिट आपको लगेगा इस डिजाइन पर रखते हैं कराम इसको शीक है ना तुब सामनें के स्पेसिस को चेड़ा था तो यह उपड़ नीचे हो गाए कि चेड़ा नीच आई था तो वह साही रहता है अपनी जागा पर ठीक अच्छा अब इसमें आप करेंगे के यह आपता हो गया जब आप प्रेजन कम्प्ली तक करेंगे तो आप यहां पर लिखेंगे आप का यहां वाले पहतर रहेगा कि यह वले एक फिक है दूसरा हम इसके अंदर अच्छा एक हो ले लेते हैं थैंक्यू का इसे आपने लास पर थैंक्यू का नॉट्ट करना है और फिर अगर कोई कुछीन का है तो क्वेस्टेंज और वैल्कम एक फोटू ले ले लें अची है आर्ट वर्क के साब से यह यह अच्छा है session question answer करना है यह अच्छा है मेज और फाइनली इसम प्रेसंटेशन में आट करेंगे हैं आजाएंगे टाउनलोड्स पर क्लिक किया हमने यहां से कुछ इमेजिस लिए थे फुल्डर में पुटप कर लेते हैं यहां पैस्ट कर लेते हैं यहां इमेजिस हमारे पास रिफ्रेश कर लेते हैं एक फेकर लगा सब्सक्राइब नाव ओर इस पर लिप्रीस दिया हैं यहां ब्लिक लेते हैं। एक इस पर करणा चाहँ हैं अगर अलग अलग करना का रहे तो वह आप कर सकते हैं अपने हिसाफ से यहां पहतर चाहिए। प्रेसी वाइस पे क्लिक कर लें और विए फटो अच्छा था यहां पर अज़ेश्ट प्यों जाएगा ठीक ना इस तरह से आप इसको फाइन करेंगे और भी चीज़ें इसमें आड कर सकते हो और पिक्चर कोई मुआखी इमोशन्स को आप डालना चाहिए इसके अंदर इसको बनाना चाहिए उसको अट्रैक्टिव बनाकि आप शीज़ों कर सकते हैं ठीक है है ठीक अब नाम को सब्सके डिजाइंज में जाकर कलर स्कीम को चेंज करना चाहिए पांड इस तरह करने के बाद अब अनिमेशन के से ट्रांजिशन लगा दें इसको कोई भी अच्छी सी नॉर्मल सी ट्रांजिक्शन लगाएं इतनी हाई फाई लगानी की जरूरत नहीं है जैसे यह ट्रांजिक्शन लगा दें और इसको अप्लाई ट्रांजिशन का सेशन आ जाएग स्पोसे थां तरह के है आण नैए यह अपस को सब्सक्राइबाब करें भी से साई आजये सालाय में नहुंते एपढस thinking टि भूस्प help effect । इंच को बीक इंच के अधान सबस्कों सब sırान कंशी näघ और को, कहाद सबस्खेन विर भिविल किन पिर सुमों कुरूपड़ करते हैं जात हमार फिर उनके अले की ऐपने एक प्केज families He mm smells okay उनकीर कैने और कर सबन्स्केट कर दूंतुर। भी एसका पतर। फ्र भी एसका ही जाए। सब्सक्रत कर दें ठेश कर दें। किहां ब मैं इसकी कशा सब्सक्राइब सब्सक्राइब इनका भी size वहाँ साइक्टार्ट करके और इनको भी एकछी सी animation लगाएं जहां से क्लिक करके और emphasize effects में भी एक effect है जिसमें आप इसको desaturate कर सकते हैं, object color change कर सकते हैं, underline कर सकते हैं, brushless color के change कर सकते हैं, blink करा सकते हैं, shimmering करा सकते हैं हम यहां से effect करेंगे और यहां से इसको हम जो है, appear effect देते हैं, च्रीक है, यह दर आ गया, च्रीक, किसका, यह picture एक ही है ना, इसलिए उपर नीचा नहीं हो पाएगा, फिर लिखना पड़ेगा, मैं text, अलग अलग बनाने पड़ेंगे, word art में जाएगे, एक object है ना, इसलिए व spiral in है, और wipe effect है, यह देखे, wipe effect भी अच्छा है, wipe effect देदें और इसको यहां से click करके, fly in कर दें, from left right कर दें तो, और इनको जो है, click करके, यहां से entrance हो जाके, और rise up कर दें, ठीक है, okay कर दें, यहां से, फिर यहां पर इसके effects हैं, अभी इस तरह से काफी सारे effects हैं, जो फिर हम देते चले जाएंगे, तो फिर हो जाएगा, फिर आप जब अपना presentation, जालेंगे इसके उपपर, तो अब देखें, कुछ variation आपको नजर आएगा, जो presentation आपने बनाई थी, और जो presentation अभी हमने design की है, इसमें, और, कुछ ना कुछ दोस्त में आपको, ठीक है, तो उसमें कुछ ना कुछ, आप emotions भी डालेंगे, जितने ज़्यादा emotions डालेंगे, उतना लोग इसको interest लेंगे, ज़्यादा देखेंगे इसको, फाइनली इसके पर यह चीजा जाएगे, ठीक है ना, इस तरह से आपने अपना प्रेजंटेशन अब करना है, और इससे आगे चलेंगे, एडवांस कुछ प्रेजंटेशन देंगे बनाने के लिए, बाकियों ने इसको फिर इस तरह से करके लिए कराना है, ठीक है, इससे करदे।